कॉंग्रेस का कम हो रहा है वो 83 तक पहुंच गया देखिए नंबर कॉंग्रेस का कम हो रहा है बीजेपी का बढ़ रहा है 337 बीजेपी प्लस एंडिये अब जैसे जैसे गड़ी की सुईयां आगे बढ़ रही है कॉंग्रेस का नंबर देखे कम हो गया, 100 के करिता वो 83 पहुंच गया, 10 बड़ी बाते जल्दी से पहली बार लगातार दूसरी घर कॉंग्रेसी सरकार बनेगी, यह पहली बार हो रहा है, दूसरी बड़ी बात रुजान में बीजेपी को अकेले पूर पहुमत मिलता नदर आ बीजेपी 2014 का प्रदर्शन दोहराएगी, यह भी साफ होता नजर आ रहा है, इसके लावा यूपी में बीजेपी को 58, 58 सीटों पर बड़ा थै, पहले तेहतर थी एंडिया के पास, इसके लावा यूपी में बीजेपी को 58 फीसे दी, महागडबंदन को 49 फीसे दी, हमेशा क 50 फीसे दी के लड़ाई लड़ रहे हैं हम लोग, पश्रिमंगाल और ओडिशा में बीजेपी को जबरदस फाइदा, मतलब नुकसान जो यूपी का है, उससे बड़ा पाइदा हो रहा है पश्रिमंगाल और ओडिशा में, दिल्ली की सभी साथों सीटों पर क्लीन सूई, सा 2014 में बीजेपी, 2019 में साथ की साथ बीजेपी, कॉंग्रेस को राजिसान और मद्य प्रदेश में बड़ा जटका, यानिकि जो 2014 में, 2019 में और कॉंग्रेस के सयोगियों में सिर्फ और सिर्फ दीम के का जो प्रदर्शन है, वो बहतर है, जो 83 आप देख रहे हैं, उसमें से 20- 22 दीम के सिर्फ पंजाब में कॉंग्रेस का प्रदर्शन है, पंजाब में कॉंग्रेस की सरकार है, कैप्टर नम्रेंदर सिंग वापर मुखे मंत्री है, और सिर्फ पंजाब में कॉंग्रेस का प्रदर्शन जो है, वो बहतर नजर आ रहा है, मतलब 2014 के नतीजे, 2019 के नतीज जो थोड़े बात नुकसान हुआ यूपी में सुधीर जी उसकी भरपाई पश्रिमंगाल और इशा से जी और अब आपको हम ये बता दें हमारे सारे करोनों दर्शक चाहे बारत में हो चाहे दुनिया के किसी भी और देश में आप हमें देख रहे हैं बीजेपी ने 2014 के मुकाबले इस बार बेहतर प्रदर्शन किया है यानि 2014 से भी ज्यादा सीटें बीजेपी इस बार जीत रही है अगर आप अभी तक के रुजान देखें तो और 290 के पार अकेले बीजेपी रुजानों में पहुँच चुकी है ये बहुत बड़ी बात है जि जी नियुच के प्रोग्राम में पहले भी कहा था कि 2014 का चुनाव में जो लहर थी वो अर्बन टू रूरल एरिया था सहर से गाउं की ओर थी उसमें मोदी जी पहली बार प्रदान मंत्री के उमिद्वार के रुप में थे आश्रा और अपेक्षाओं पर था 2019 का चुनाव उससे अलग है बुन्यादी तौर पर लग है यहां लहर गाउं से सहर की हो रहा है जो लोग सहर से यह सोच कर गए थे किस वार गटवंदन बना जातिय समिकरन बने और बीजेपी खराफ प्रदरसल करेगी गाउं में जाने के बाद जब उन्होंने रूबरू क लोगों से तूनका निजाज बगला इसलिए वो लहर फिर गाउं से सहर की हो रहा है यह भरोसे पर आधारिक लाहर लेकिन राकेश जी एक सवाल का जवाब दीजेगा यह लैर थोड़ी सी फीकी नहीं पड़ी थी जब मध्यप्रदेश शत्यजगर राजेसान हारे थे तब सयोगियों के दवाब में आए थे नितीश को 17 सीटे देदी पांच अपनी जीती वी देदी तब स्थिती थोड़ी डामाडोल हुई इसके बाद राशवात बाला कूट देखे इन तीन राज्यों में भारते जनता पार्टी तो चुनाहारी पार्टी ने विश्टेशन किया और साब दिखाई पर रहा है कुछ आंतरिक मामले थे कुछ इस्टेट गर्मेंट के खिलाफ एंटीन कमेंसी था और कई जगह तो नारे भी लगए कि हमें मोदी जी से बैर नहीं है तो पार्टी ने उसको जो करेक्शन मोड है लेकिन जो महत्पुन बात यह है जो इसके पह कर भो मिटर इनुट के पास नहीं है करते मुसलमानों का लगव तेम которой लाओं से इंपावर्मेंट होत घिपल तला के नाम पर उंसकोर चला Empowerment Hindu woman का ही क्यों हो Muslim woman का क्यों नहीं हो इसाई woman का क्यों नहीं हो ये सवाल एक democratization of Indian society जिस तरह से हो रहा है ये realize नहीं करें इनको लग रहा है कि मठों से पीठों से मस्जिदों से बैठ कर हम राजिती को चला सकते है इसा नहीं है अब जनता की कुटिया से राजिती के लिए कौटे से पैलेस की और राजिती आ रहे है राके जी जब हम लगातार चुनाव से पहले बात करते थे तो ऐसा लगता था कि कोई इस बात को नहीं जानता जब BJP के नेता भी ये कहते थे कि हम लोग आ रहे है या प्रधान मंतरी खुद ये कहते थे कि हम लोग पहले से ज़्यादा सीटे लेंगे तो कोई यकीन नहीं करता था लेकिन अब ऐसा लगता है कि प्रधान मंतरी मोदी को उस वक्त भी शायद एकी आदमी था जो जानता था कि ऐसा होने वाला है और वो वो थे मैं आपको आज एक अंश दिखाना चाहता हूँ आठ माई को मैंने प्रधान मंतरी मोदी का एक इंटर्व्यू लिया था और यही बात पूछी थी उस दिन उन्होंने क्या कहा था वो बात आज बिलकुल सत्य साबित हो रही है इसलिए आपका वो अंश दिखना आज जरूरी है आपको महसूस होता है जब आप जाते हैं जनता के बीच में कि वाकई आपकी लहर चल रही है सुने यह प्रो-इंकममन्सी वियाव है एक जो वर्तमान में सरकार है उस सरकार के समर्थन में जन सामान्या और यह चुनाव 2014 का चुनाव तो सरकार के खिलाब था 2014 का चुनाव मोदी स्वेंभी लड़ रहे थे यह चुनाव ऐसा है जो न मेरी पार्टी लड़ती है न मैं लड़ता हूँ देश की जनता लड़ती है हमसे जनता दस कदम आगे है तो यह प्रधान मंतरी मोदी का आंकलन था आठ मै को कि यह चुनाव जनता लड़ रही है और आज जो नतीजे आप देख रहे हैं जो रुजान आप देख रहे हैं बीजेपी बढ़ते बढ़ते 337 बीजेपी प्लस पहुच गई है कॉंग्रेस अब घट रही है कॉंग्रेस प्लस अब 83 पर जाकर जम गई है अदर्स 122 पर हैं अब ऐसा लगता है कि प्रधान मंतरी मोदी को यह आवास था वो जानते थे कि वो क्या कर रहे हैं